mutual fund की एक ऐसी कैटेगरी जो कि रिस्क के साथ रिटर्न भी रिटेल इन्वेस्टर्स को ज़्यादा बना करके देता है और इस कैटेगरी में एक उभरता हुआ नाम क्वांट स्मॉल कैप, जो कि पिछले पाँच साल में अगर आप इनका परफॉर्मेंस देखेंगे तो लगभग छियालीस परसेंट एनुअलाइज्ड सीएजीआर रिटर्न के मामले में रिटेल इन्वेस्टर्स को इन्होंने एक अच्छा खासा कॉर्पस जनरेट करके दिया हुआ है। आप इसका जो परफॉर्मेंस है इसका अंदाज़ा इसी से लगा सकते हैं कि जो सेकंड नंबर पर top performer है उनका आप रिटर्न देखिए लगभग अड़तीस परसेंट है और इसका लगभग छियालीस परसेंट, यानी दोनों के बीच में लगभग आठ परसेंट का यहाँ पर गैप है। दोनों स्मॉल कैप की कैटेगरी के हैं और दोनों का मैं पिछले पाँच साल का अगर रिकॉर्ड देख रहा हूँ तो दोनों में लगभग आठ परसेंट का गैप है। अब आप क्वांट के इस रिटर्न के पीछे का कारण क्या है और क्या ये mutual fund आपके लिए बेहतरीन हो सकता है या नहीं, इसके बारे में बात करेंगे। क्योंकि जब भी हम लॉन्ग टर्म की बात करते हैं तो केवल रिटर्न हमारे लिए देखना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्या हमें ये डाउन साइड प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा या नहीं, क्या लॉन्ग टर्म में ये हमें एक अच्छा वेल्थ जनरेट करके देगा या नहीं, ऐसे तमाम पैरामीटर्स पर हमें इसके बारे में research करने की आवश्यकता होती है, जो कि आप इस वीडियो में देखने जा रहे हैं। और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो है, अंत तक जुड़ जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं FinoBit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जब भी किसी mutual fund के बारे में रिव्यू की बात आती है तो हमें एक साल, तीन साल या फिर पाँच साल का रिकॉर्ड के बजाय हमें कम से कम उसके पिछले दस साल का रिकॉर्ड देखने की आवश्यकता पड़ती है। लेकिन क्वांट म्यूचुअल के साथ एक प्रॉब्लम है कि अभी इस mutual fund को दस साल का समय नहीं हुआ है। इसके थोड़े से बैकग्राउंड के बारे में जानते हैं तो उन्नीस सौ छियानवे में एक एएमसी आई थी एग्जिस्टेंस में एस्कॉर्ट mutual fund के नाम से, जो कि आज के डेट में सबसे ज़्यादा ओल्डेस्ट जो भी एएमसी है उनमें से एक थी। लेकिन इस एएमसी को 2018 में क्वांट ने एक्वायर कर लिया, क्वांट ने इसे एक्वायर कर लिया, यानी इसे खरीद लिया। यानी कि क्वांट का जो भी परफॉर्मेंस आप देख पा रहे होंगे ये 2018 से देख पा रहे होंगे, ठीक है। और 2018 के इस स्टार्टिंग में ये एक एक्विजिशन हुआ था और उसके बाद से 2018 के लास्ट तक जाकर के ये अपना फंक्शन स्टार्ट कर पाए थे। आज के डेट में अगर आप देखेंगे तो 2024 है, यानी लगभग पाँच से छः साल का आप समय मान सकते हैं जब इस एएमसी को कंप्लीट हुआ है। यानी कि हम इस mutual fund के पिछले 10 साल का रिकॉर्ड नहीं देख पाएंगे, सिर्फ पाँच और छः साल के रिकॉर्ड के आधार पर ही हम इस वीडियो को आगे प्रोसीड करेंगे, ठीक है। तो जो भी आप डेटा देख पा रहे होंगे सिर्फ पाँच और छः साल पुराना ही है, ठीक है। यहाँ पर इस एएमसी के परफॉर्मेंस का अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि जब ये 2018 में एक्वायर किया गया था एस्कॉर्ट mutual fund को, तो उस समय इसका एयूएम मात्र दो सौ पैंतीस करोड़ का था और आज के डेट में ये डेटा आप 31 मार्च 2024 तक का देख पा रहे होंगे। इनका जो एएमसी है, क्वांट का जो टोटल एयूएम है वो छाछठ हज़ार सात सौ 16 करोड़ का हो चुका था 31 मार्च 2024 तक। और आज के डेट में अगर बात करें तो जो इसका एयूएम है वो नब्बे हज़ार करोड़ को भी टच कर चुका है, नब्बे हज़ार करोड़ का। तो आप सोच लीजिए कि पिछले पाँच से छः साल में कितने परसेंट का एयूएम में यहाँ पर इजाफा देखने को मिला है। और ये केवल तभी पॉसिबल हो पाया है जब हर एक कैटेगरी में अगर आप देखेंगे तो क्वांट जो है वो top performer निकल करके उभरा हुआ है। चाहे जैसे भी ये रिटर्न बना करके दे रहे हो, चाहे इनका टर्नओवर बहुत हाई हो, लेकिन निश्चित तौर पर जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो रिस्क लेने से भी अब नहीं कतरा रहे हैं, क्योंकि इसका अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं जब इनका एयूएम नब्बे हज़ार करोड़ का हो गया, यानी कि लगातार इन्वेस्टर्स जो हैं इन पर भरोसा दिखा रहे हैं और अपने पैसे को क्वांट में इन्वेस्ट कर रहे हैं। और अगर आप देखेंगे Small Cap category का तो QUANT AMC जो है इनमें सबसे बड़ा जो ए यू एम है वो Small Cap category का ही है। नब्बे हज़ार करोड़ में एयूएम जो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है वो QUANT SMALL CAP का है। कोई भी mutual fund कैसा परफॉर्मेंस दे रहा है इसकी तुलना उसके बेंचमार्क से की जाती है। अब ये बेंचमार्क क्या होता है, तो जब आप पढ़ाई कर रहे होंगे तो आपको ज्ञात होगा कि किसी भी क्लास में पास होने के लिए एक थ्रेशोल्ड वैल्यू डिसाइड की जाती थी, मान लीजिए तैंतीस परसेंट हो गया। अगर आपका नंबर इससे ऊपर गया तो आप पास माने जाएंगे और अगर इससे नीचे गया तो आप फेल माने जाएंगे, यानी ये आपका बेंचमार्क हो गया, इससे आपकी तुलना की जा रही है। इसी प्रकार से mutual fund में भी हर एक कैटेगरी का एक बेंचमार्क होता है। जैसे Small Cap category का जो बेंचमार्क होगा वो निफ्टी स्मॉल 250 होता है। अब इसी के बेंचमार्क से हम लोग तुलना करके देखेंगे कि इनका परफॉर्मेंस कैसा है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो येलो वाले लाइन से आपको ग्राफ दिख रहा होगा वो बेंचमार्क का है और जो ब्लू वाली लाइन से आपको ग्राफ दिख रहा होगा वो QUANT SMALL CAP category का है। ठीक है, यहाँ पर देखिए, अगर मैं यहाँ पर मैक्स पर सेलेक्ट किया हूँ, मतलब कि मैक्सिमम डेटा, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे लगातार येलो वाली लाइन आपको ऊपर दिख रही होगी, यानी इतने समय के लिए ये जो बेंचमार्क है इसको बीट नहीं कर पा रहा है QUANT SMALL CAP. अब ये टाइमिंग आप ध्यान से देखिएगा, मैंने अभी आपको डेटा दिखाया कि क्वांट ने 2018 में एक्वायर किया था। ठीक है, 2018 में जब ये एक्वायर किया गया तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये वाला यहाँ पर टाइमिंग था, ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक्वायर करने के कुछ समय तक, यहाँ से देखिए क्वांट का परफॉर्मेंस यहाँ से चालू है, एक्वायर करने के कुछ समय तक क्वांट का जो परफॉर्मेंस था वो नीचे था, डाउन था, लेकिन उसके बाद से पिछले पाँच सालों में इस QUANT MUTUAL FUND ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। ठीक है, लेकिन पहले जो स्कॉट था उसका परफॉर्मेंस लगातार अगर आप देखेंगे तो अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा था। हालांकि जो Small Cap category का हिस्ट्री है वो बहुत बड़ा नहीं है, बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन जो भी था ये अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा था। और पिछले पाँच सालों से जब से क्वांट का एयूएम बढ़ा है तब से इन्होंने अपने बेंचमार्कों को लगातार बीट किया है। ये तो हो गया पिछले वर्षों का कुछ यहाँ पर डेटा। अगर मैं हाल ही का डेटा आपको दिखाऊं तो क्वांट का परफॉर्मेंस निश्चित तौर पर डाउन गया हुआ है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे मैंने यहाँ पर एक महीने का डेटा सेलेक्ट किया है और एक महीने के डेटा में ये येलो वाली लाइन लगातार आपको ऊपर दिख रही है, यानी एक महीने में क्वांट स्मॉल कैप जो है वो अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पाया है। पिछले तीन महीने का अगर मैं डेटा आपको दिखाने की कोशिश करूं, तीन महीने का डेटा मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ से लगातार येलो वाली लाइन आपको ऊपर दिख रही है, यानी तीन महीने के भी टाइम पीरियड में ये अपने बेंचमार्क को बीट नहीं किया है। छः महीने का अगर मैं डेटा देखूं तो छः महीने में लगातार ब्लू वाली लाइन ऊपर है, यानी छः महीने में ये अपने बेंचमार्क को बीट कर पा रहा है रिटर्न के मामले में। एक साल का अगर मैं आपको आंकड़ा दिखाऊं तो ब्लू वाली लाइन लगातार आपको ऊपर दिख रही होगी। इसके बाद से तीन साल का आंकड़ा मैं दिखाऊं तो आपको ब्लू वाली लाइन ऊपर दिख रही होगी। पाँच साल के डेटा में भी आपको एक बड़े मार्जिन से ब्लू वाली लाइन ऊपर दिख रही है, यानी कि पाँच साल का अगर आप आंकड़ा देखेंगे तो निश्चित तौर पर यह फंड बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है और अपने बेंचमार्क से बहुत आउट परफॉर्म करके दिखा रहा है। लेकिन जब भी एक साल, एक महीने, तीन महीने की बात आती है तो इनका परफॉर्मेंस थोड़ा सा डाउन जरूर हुआ है। पिछले एक महीने में अगर आप देखेंगे तो सेबी के द्वारा एक सर्च एंड सीजर ऑपरेशन किया गया था फ्रंट रनिंग मामले में को लेकर के क्वांट एएमसी में, और इसी की वजह से इन्होंने आपने देखा होगा कि 2800 करोड़ का आउटफ्लो देखा गया इनके mutual fund के अलग अलग कैटेगरी से, यानी कि इनका जो सबसे बड़ा एयूएम है वो Small Cap category का है, Small Cap category का इनका सबसे बड़ा एयूएम है और वहां से आउटफ्लो सबसे ज़्यादा देखने को मिला। निश्चित तौर पर जब आउटफ्लो होता है, हालांकि एएमसी ने कहा कि ये हमारे रेगुलर जो आउटफ्लो होते हैं यानी रिडेम्पशन के जो ऑर्डर आते हैं उसे थोड़ा सा ज़्यादा है, स्लाइटली ये ज़्यादा है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं है। आ, लेकिन निश्चित तौर पर पिछले तीन महीने और एक महीने में ये अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन कभी भी जब आप किसी mutual fund को रिव्यू करते हैं तो इतना कम पीरियड के लिए आप उसे जज नहीं कर सकते। कम से कम पाँच साल का डेटा आपको देखना चाहिए और पाँच साल के डेटा में निश्चित तौर पर ये अपने बेंचमार्क को एक बड़े मार्जिन से पछाड़ रहा है, आउट परफॉर्म कर रहा है, इसलिए ये mutual fund जो है वो आपके लिए बेहतरीन हो सकता है रिटर्न के मामले में। मैं सिर्फ अभी रिटर्न की बात कर रहा हूँ, रिस्क की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। रिटर्न के मामले में ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। अब आइए कुछ और टेक्निकल डेटा के बारे में यहाँ पर जान लेते हैं। तो यहाँ पर आप अगर एसआईपी करना चाहते हैं इस एएमसी के साथ स्मॉल कैप में, तो कम से कम आपको एक हज़ार की एसआईपी करनी होगी। इसका फंड साइज आप देख पा रहे होंगे लगभग तेईस हज़ार करोड़ को ये टच करने वाला है। तेईस हज़ार करोड़ का फंड साइज है जो कि बहुत अच्छा खासा एयूएम बोला जाएगा, ठीक है। इसके बाद से अगर मैं यहाँ पर आपको इनकी होल्डिंग दिखाऊं तो टोटल इनकी जो होल्डिंग है वो तिरानवे स्टॉक्स में इनकी होल्डिंग है, ठीक है। इसको थोड़ा सा ब्रेकआउट करते हैं और यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा होल्डिंग एनालिसिस के बारे में। तो टोटल इक्विटी में इनका जो होल्डिंग है वो लगभग अंठानवे परसेंट का है, कैश में इनकी होल्डिंग है एक परसेंट और डेट में इनकी होल्डिंग है पॉइंट नाइन परसेंट, ठीक है। इसके बाद से यहाँ पर देखिए इनका जो पीई रेशियो है वो 27 के आसपास है। पीई रेशियो हमें ये बताता है कि कोई भी स्टॉक है वो हमें किस रेट पर मिल रहा है, यानी कि मान लीजिए इसका फुल फॉर्म होता है प्राइस टू अर्न रेशियो, यानी कि जो हम पैसा लगा रहे हैं एक रुपया कमाने के लिए, एक रुपया रिटर्न पाने के लिए हमें कितना रुपया पे करना पड़ रहा है, ये वैल्यू जितना कम होगा उतना हमारे लिए अच्छा होता है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम लोग एक रेफरेंस पॉइंट की बात करें तो अगर आपके पास ये 20 के आसपास मिल रहा है, 20 से 22 के आसपास मिल रहा है, तो ये फेयर वैल्यू बोला जाएगा, और इससे थोड़ा सा ऊपर मिल रहा है तो ये निश्चित तौर पर ओवर वैल्यूड बोला जाएगा। और अगर आप Small Cap category को अभी आप देखेंगे तो निश्चित तौर पर ओवर वैल्यूशन यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो अगर भले ही आपको महंगे रेट पर मिल रहा है लेकिन अगर रिटर्न बना करके दे रहा है तो इसमें पैसा इन्वेस्ट करने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है। तो इसको लेकर के आपको बहुत ज़्यादा एक तरीके से विचार नहीं करना है कि ये पीई रेशियो इससे रेफरेंस से ज़्यादा ऊपर गया है। अगर आपको रिटर्न बना करके दे रहा है तो उसे इससे कुछ खास लेना देना नहीं होता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर ये जो सारे डेटा है ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और यहाँ पर एक एक चीज़ को मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ और बहुत ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले बात करेंगे बीटा की। बीटा हमें ये बताता है कि कोई भी mutual fund जो है वो अपने बेंचमार्क से कितना ज़्यादा वोलेटाइल है। अब मान लीजिए कि ये आपका बेंचमार्क का परफॉर्मेंस है और अगर इस mutual fund का परफॉर्मेंस अगर इसके आसपास रहा तो वो हमारे लिए अच्छा है। अगर मान लीजिए कि ये जब मार्केट ऊपर जा रहा है तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है और जब मार्केट नीचे जा रहा है तो ये बिल्कुल ही गिर जा रहा है, तो इस प्रकार के mutual fund हमारे लिए अच्छा नहीं होते हैं। और जब भी बीटा की वैल्यू एक या फिर एक से ज़्यादा होती है, एक से ज़्यादा जब बीटा की एक बीटा की वैल्यू जब एक होगी, यानी इसका मतलब ये हो गया कि ये अपने बेंचमार्क के आसपास ही परफॉर्मेंस देगा। लेकिन बीटा का वैल्यू जब भी एक से ज़्यादा होता है, बीटा का वैल्यू एक से अगर ज़्यादा हो गया तो ये बहुत ज़्यादा वोलेटाइल माना जाएगा, यानी बेंचमार्क जब उठेगा तो ये mutual fund बहुत तेज़ी से बढ़ेगा और जब बेंचमार्क गिरेगा तो ये mutual fund बहुत तेज़ी से नीचे भी गिरेगा, यानी डाउन साइड प्रोटेक्शन उसमें कम हो जाता है अगर बीटा की वैल्यू एक होती है। बीटा की वैल्यू हमारे लिए वो सबसे ज़्यादा अच्छा होगा जिसमें एक से जितना कम हो। अब ये बीटा की वैल्यू लगभग एक के बराबर है, इसका मतलब ये हो गया कि ये अपने कैटेगरी के अन्य mutual fund से, Small Cap category के अन्य mutual fund से जिसका बीटा का वैल्यू इससे कम होगा उससे ज़्यादा वोलेटाइल माना जाएगा। ज़्यादा वोलेटाइल होने का कारण ये है क्योंकि इनका अगर आप टर्न ओवर रेशियो देखेंगे, यानी लगातार ये एएमसी जो है अपने स्मॉल कैप के पोर्टफोलियो में बदलाव कर रही है, यानी फ्रिक्वेंटली ये अपने स्टॉक्स में परिवर्तन करते जा रहे हैं, इस वजह से ये थोड़ा सा आपको बीटा का वैल्यू हाई देखने को मिलेगा, ठीक है। अब अगला जो हमारा डेटा है अल्फा का, अल्फा हमें ये बताता है कि कोई भी mutual fund अपने बेंचमार्क से कितना ज़्यादा रिटर्न बना करके हमें देगा। अल्फा का वैल्यू पॉजिटिव में जितना ज़्यादा होगा उतना हमारे लिए बेनिफिशियल है, क्योंकि देखिए अगर हमें केवल बेंचमार्क के बराबर रिटर्न पाना होता तो हम पैसिव mutual fund में जाते, हम एक्टिव में क्यों जाते? जब हम एक्टिव में जा रहे हैं यानी ज़्यादा फी पे कर रहे हैं, फंड मैनेजर की फीस या फिर जो भी उस एएमसी के द्वारा फीस लगाया जा रहा है उसे एक्सपेंस रेशियो के तौर पर आप जानते हैं। तो जब हम एक्टिव फंड को चुन रहे हैं और एक्टिव फंड में आप देखेंगे फीस ज़्यादा होता है, यानी आपका ईयरली जो चार्ज लगेगा आपके फंड को मैनेज करने के लिए एमसी के द्वारा, वो आपको ज़्यादा पे करना पड़ा। जब आप ज़्यादा पे कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है आप ये चाहेंगे कि जब आप फीस ज़्यादा दे रहे हैं तो आप इससे ज़्यादा रिटर्न कमाएं। और, और यहाँ पर जो अल्फा होता है ये हमें ये बताता है कि ये जो mutual fund है वो अपने बेंचमार्क से कितना ज़्यादा रिटर्न आपको बना करके देगा। ये पॉजिटिव में जितना ज़्यादा होगा उतना हमारे लिए बेनिफिशियल है, ठीक है। अभी मैं आपको पूरा बताऊंगा भी कि किस प्रकार से जो रिटर्न होता है वो एक मोटा मोटी आंकड़ा आप कैसे कैलकुलेट कर पाते हैं। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर बेंचमार्क है, ये मान लीजिए कि आपको एक टाइम पीरियड में दस परसेंट का रिटर्न बना करके दे रहा है, तो ये अल्फा की वैल्यू और बीटा की वैल्यू हमें बताती है कि ये mutual fund एक्सपेक्टेड कितना रिटर्न हमें बना करके दे सकता है। तो जो भी बेंचमार्क का रिटर्न होता है उसको पहले मल्टीप्लाई कर देते हैं इस बीटा में, तो जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना वैल्यू आ जाएगा, नौ दशमलव सात आ जाएगा, ठीक है। और जो भी वैल्यू आया इसमें हम लोग जोड़ देते हैं इस अल्फा के वैल्यू को। अल्फा का वैल्यू कितना है, छः दशमलव एक छः। अब मैं यहाँ पर जोड़ रहा हूँ, देखिए आठ हो गया और नौ छः पंद्रह हो गया। यानी कि अगर बेंचमार्क Small Cap category का बेंचमार्क दस परसेंट का रिटर्न देगा तो ये जो mutual fund है QUANT SMALL CAP वो लगभग पंद्रह दशमलव आठ छः परसेंट का रिटर्न आपको बना करके देगा। और यही रीजन है कि लगातार जो इन्वेस्टर्स हैं उनका रुझान इसकी तरफ देखने को मिल रहा है और लगातार ये अपना पैसा इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि एक्टिव फंड होने के साथ ये लगातार पिछले पाँच साल से नंबर वन top performer रहा है, ठीक है। इसके साथ ही साथ कुछ और टेक्निकल डेटा को देखेंगे अगर हम लोग, तो यहाँ पर शार्प रेशियो हमें बताया जा रहा है। शार्प रेशियो जो होता है वो हमें क्या बताता है, इसके बारे में बात करते हैं। देखिए कोई भी mutual fund जो होता है वो ऐसा नहीं है कि जैसे मान लीजिए इस mutual fund ने अगर पिछले पाँच साल में पैंतालीस से छियालीस परसेंट का रिटर्न बना करके दिया है तो हर साल ये पैंतालीस छियालीस परसेंट का रिटर्न बना करके दिया होगा, नहीं, ऐसा नहीं होगा। हो सकता है किसी साल इसने प्लस पचास परसेंट का रिटर्न बना करके दिया हो, हो सकता है अगले साल माइनस दस परसेंट का रिटर्न बना करके दिया हो, हो सकता है अगले साल पचपन परसेंट का रिटर्न बना करके दिया हो। मतलब कि पाँचों साल का जो एवरेज होगा वो पैंतालीस या फिर छियालीस परसेंट आ रहा होगा, ठीक है। ये अलग-अलग साल का जो एवरेज होता है, जो रिटर्न होता है उसको एवरेज निकाल देते हैं, वो जो वैल्यू आती है उसे हम लोग बोलते हैं एवरेज वैल्यू। मान लीजिए कि ये पिछले पाँच साल में इस प्रकार से एवरेज वैल्यू दे रहा है, ठीक है, रिटर्न के मामले में। अब मैंने आपको क्या बताया कि ये जो mutual fund है वो अलग-अलग साल में अलग-अलग रिटर्न दे सकता है, तो मैक्सिमम इस एवरेज से कितना ऊपर जा सकता है या फिर कितना नीचे जा सकता है, इसी को बोलते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन। स्टैंडर्ड डेविएशन यानी कि अपने मानक वैल्यू से, अपने एवरेज वैल्यू से ये mutual fund कितना ऊपर जा सकता है या फिर कितना नीचे जा सकता है, तो ये जो वैल्यू होती है इसी को बोलते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन यानी विचलन, ठीक है, स्टैंडर्ड डेविएशन। अब ये जो स्टैंडर्ड डेविएशन जितना कम होगा उतना हमारे लिए वो mutual fund अच्छा होता है, क्योंकि ये, ये वैल्यू जितना कम होगी उतना ये फंड स्टेबल माना जाएगा। क्योंकि मान लीजिए कि ये अभी इतना तक जा रहा है, अगर मान लीजिए ये इतना तक जाता और इतना तक जाता, यानी ये अपने एवरेज के आसपास ही रिटर्न देता। लेकिन अगर ये इतना जा रहा है तो जब मार्केट अच्छा परफॉर्म करेगा तब तो इसका रिटर्न इतना चला जाएगा, लेकिन जब मार्केट गिरेगा तो ये भी तो देखिए कि एवरेज से कितना नीचे चला जा रहा है। तो ये mutual fund हमारे लिए ज़्यादा वोलेटाइल माना जाता है जिसका स्टैंडर्ड डेविएशन ज़्यादा होगा, ठीक है। यहाँ तक चीज़ें स्पष्ट हो गई।
अब प्रत्येक mutual fund का एक स्टैंडर्ड डेविएशन होता है और वो जितना कम होगा उतना हमारे लिए अच्छा होता है। यहाँ तक चीज़ें स्पष्ट हो गई। अब शार्प रेशियो हमें ये बताता है कि कोई भी mutual fund जो है वो इसका, जैसे मैंने अभी आपको दिखाया कि वो इक्विटी में भी एक्सपोजर रखती है, इक्विटी यानी कि डायरेक्ट कंपनी की हिस्सेदारी जो कि रिस्की माना जाता है, और दूसरा डेट में भी इन्वेस्टमेंट रखती है। डेट यानी कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हो गया, कारपोरेट बॉन्ड्स हो गया, गवर्नमेंट बॉन्ड्स हो गया, तो इस पे हमें एक फिक्स रेट ऑफ रिटर्न देखने को मिलता है। बहुत ज़्यादा नहीं, सात आठ परसेंट ही देखने को मिलता है, लेकिन एटलीस्ट ये जो रिटर्न होगा वो मार्केट गिरे या फिर बढ़े उसे इंपैक्ट नहीं करता है। ये हमें फिक्स रेट ऑफ रिटर्न देखने को मिलता है। अब जैसे एक एग्जाम्पल मैं लेता हूँ, मान लीजिए आपने एक लाख रुपया इन्वेस्ट किया, कितना? एक लाख रुपया इन्वेस्ट किया और इन्वेस्ट करते ही अगले एक साल तक मार्केट गिर गया और मान लीजिए माइनस पचास परसेंट का ये फंड आपको रिटर्न दे रहा है। अब मान लीजिए कि आप किसी एक ऐसे mutual fund में इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं जो कि प्योर इक्विटी ओरिएंटेड है, यानी हंड्रेड परसेंट जो आपका पैसा है वो इक्विटी में गया है, तो इक्विटी जो है वो मार्केट के हिसाब से ही आपका पैसा ग्रो करेगी या फिर माइनस में पैसा जाएगा, तो आपका पैसा माइनस फिफ्टी परसेंट से एक तरीके से नीचे चला जाएगा। तो आपका जो करंट करंट वैल्यू हो जाएगा, आपका ये इन्वेस्टेड वैल्यू है यानी प्रिंसिपल वैल्यू है, और करंट वैल्यू यानी वर्तमान में आपके पैसे की वैल्यू क्या रह जाएगी, पचास परसेंट से ये गिर जाएगा, यानी कि आपके करंट वैल्यू हो जाएगी मात्र पचास हज़ार रुपये। आपने एक लाख लगाया और आपके पैसे की करंट वैल्यू पचास हज़ार रुपये है। ये प्योर इक्विटी की बात है। अब मान लीजिए कि कोई एक mutual fund है जो इक्विटी में एक्सपोजर रखा हुआ है, ध्यान से सुनिएगा, इक्विटी में एक्सपोजर रखा हुआ है पचास परसेंट का, और मान लीजिए कि डेट में एक्सपोजर रखा हुआ है पचास परसेंट का, यानी आधा पैसा वो इक्विटी में और आधा पैसा डेट में रखा हुआ है, यानी कि एक लाख का पैसा अब आपका कैसे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, पचास हज़ार आपका इक्विटी में चला जाएगा और पचास हज़ार आपका किस में चला जाएगा, डेट में चला जाएगा। मैंने आपको बताया कि मान लीजिए मार्केट पचास परसेंट से गिर गया, तो ये जो इक्विटी वाला पार्ट था इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, पचास परसेंट गिर जाएगा, यानी कि पच्चीस हज़ार हो जाएगा। और इसके बाद से ये जो डेट वाला पार्ट है, ये मैंने आपको बताया कि सात आठ परसेंट से आपको रिटर्न बना करके दे रहा है, तो पचास हज़ार का अगर मैं आपको आठ परसेंट निकालूँ तो वो चार हज़ार आता है, यानी कि पचास हज़ार ये प्रिंसिपल वैल्यू और चार हज़ार और जोड़ देंगे तो ये कितना हो जाएगा, चौवन हज़ार। ठीक है, अब इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो जीरो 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 पाँच चार नौ और पाँच दो सात, यानी आपका जो यहाँ पर करंट वैल्यू होगा वो उन्यासी हज़ार होगा। और प्योर इक्विटी में अगर आप देखें तो आपका जो करंट वैल्यू रह गया था वो आ, कितना रह गया था, पचास हज़ार रह गया था। तो अब आप समझ पा रहे होंगे कि अगर आपका mutual fund डेट में भी इन्वेस्ट करके रखा हुआ है तो वो आपको डाउन साइड प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। जब मार्केट गिरता है तो इक्विटी वाला इससे डायरेक्टली इंपैक्ट होगा, लेकिन डेट वाला बहुत कम इंपैक्ट उस पर पड़ता है। यहाँ तक चीज़ स्पष्ट हो गई। अब इसी से हमारा शार्प रेशियो जुड़ा हुआ है। शार्प रेशियो हमें यह बताता है कि कोई भी mutual fund जब आपका रिस्क ले रही है तो रिस्क लेने के साथ वो कितना ज़्यादा रिटर्न आपको जनरेट करके दे रही है, क्योंकि नो डाउट आप जब इक्विटी ओरिएंटेड mutual fund में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा रिस्की है। तो जब आप रिस्क ले रहे हैं तो वो एएमसी आपको कितना ज़्यादा रिटर्न बना करके दे रही है, ये हमें बताता है शार्प रेशियो, यानी कि रिस्क एडजस्टेड रिटर्न के बारे में शार्प रेशियो बताता है। और ये पॉजिटिव में जितना ज़्यादा होगा उतना हमारे लिए बेहतरीन होता है। यहाँ तक चीज़ें स्पष्ट हो गई। अब यहाँ पर शार्प रेशियो निकालते कैसे हैं तो इसको जान लीजिए। सबसे पहले हम लोग निकालते हैं कि जो टोटल रिटर्न होता है, total return minus risk free return divided by standard deviation, ठीक है। सारे के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब टोटल रिटर्न मान लीजिए कि ये 45% का दे रहा है और इसमें रिस्क फ्री रिटर्न मान लीजिए कि 8% होता है, अगर डेट को मैं मिला दूं और इसका स्टैंडर्ड डेविएशन जो भी वैल्यू होगा उससे डिवाइड कर देंगे तो ये हमारा आ जाएगा शार्प रेशियो के बारे में, ठीक है। और शार्प रेशियो जितना ज़्यादा होगा उतना हमारे लिए बेटर है। कैसे? स्टैंडर्ड डेविएशन नीचे इसकी वैल्यू आ रही थी डिनोमिनेटर में, और डिनोमिनेटर जितना कम होगा उतना ये इसका पूरा वैल्यू, भिन्न का वैल्यू उतना ज़्यादा आएगा। जितना डिनोमिनेटर का वैल्यू कम होगा उतना ही भिन्न का वैल्यू ज़्यादा आएगा। अब नीचे क्या था? स्टैंडर्ड डेविएशन। मैंने आपको क्या बताया, स्टैंडर्ड डेविएशन जितना कम होगा उतना क्या होगा, वो फंड स्टेबल माना जाएगा। तो इसीलिए स्टैंडर्ड डेविएशन जितना कम हो रहा है उतना ही इसकी वैल्यू ज़्यादा आएगी और इसकी वैल्यू ज़्यादा आएगी, यानी शार्प रेशियो की वैल्यू ज़्यादा आएगी। तो यहाँ से आप चीज़ों को समझ पा रहे होंगे। और शॉर्टिनो रेशियो भी शार्प रेशियो की तरह ही होता है, लेकिन ये डाउन साइड प्रोटेक्शन के लिए यूज किया जाता है। अभी मैंने जो आपको एवरेज के बाद से ऊपर और नीचे स्टैंडर्ड डेविएशन के बारे में बताया था, अब ये जब मार्केट गिरा उस कंडीशन में नीचे ये कितना जा सकता है, ये वाला केवल डेविएशन अगर लिया जाए नीचे वाला, तो इस इससे जो वैल्यू आएगी वो शॉर्टिनो रेशियो आता है। और फॉर्मूला वही रहेगा, total return minus risk free return divided by deviation. लेकिन डेविएशन में सिर्फ नीचे वाला डेविएशन लेंगे हम लोग, डाउन साइड प्रोटेक्शन की बात करते हैं सॉर्टिनो रेशियो के माध्यम से, ठीक है। तो ये भी वैल्यू जितनी ज़्यादा पॉजिटिव में रहेगी उतना हमारे लिए बेटर हो सकता है। यहाँ तक चीज़ें बिल्कुल स्पष्ट हो गई। अब अगर हम लोग बात करें फाइनल वर्डिक्ट की कि क्या QUANT AMC का ये mutual fund हमारे लिए बेटर हो सकता है या नहीं, तो इसको जानने के लिए आपको इसके पीयर से थोड़ा सा कंपैरिजन करना होगा, क्योंकि नो डाउट यहाँ पर ये वैल्यू जो है वोलेटाइल की तरफ हमें बता रहा है कि ये फंड वोलेटाइल ज़्यादा है, ठीक है। और यहाँ पर अगर हमें अल्फा की वैल्यू इससे ज़्यादा मिल जाए, बीटा की वैल्यू इससे कम मिल जाए और शार्प रेशियो इससे और ज़्यादा मिल जाए और शॉर्टिनो रेशियो इससे और ज़्यादा मिल जाए, तो वो फंड हमारे लिए बेटर हो सकता है। एक बार फिर से आते हैं उस डेटा पर जो कि Best small cap category का फंड है। यहाँ पर टॉप थ्री में देखेंगे तो पहले नंबर पर क्वांट आता है, दूसरे नंबर पर बैंक ऑफ इंडिया और तीसरे नंबर पर Nippon आता है। Nippon का अगर आप परफॉर्मेंस देखेंगे पिछले पाँच सालों में तो लगभग इसने सैंतीस परसेंट का रिटर्न बना करके दिया हुआ है। और बैंक ऑफ इंडिया का देखेंगे तो इसे स्लाइटली अप है, लेकिन बैंक ऑफ इंडिया का जो एयूएम है वो बहुत कम है Nippon की तुलना में। और बैंक ऑफ इंडिया को अगर आप देखेंगे तो चूंकि इसका एयूएम कम है, भले ही इसने रिटर्न ज़्यादा बना करके दिया है, लेकिन लॉन्ग टर्म में हो सकता है कि ये mutual fund इसको बीट कर दे, क्योंकि इसका एयूएम ज़्यादा है। और साथ ही साथ आपको ये भी देखना होगा कि जब लार्ज यहाँ पर सिर्फ पाँच साल का आप डेटा देख पा रहे होंगे, दस साल का डेटा देखेंगे तो ये जो Nippon इंडिया है इसका परफॉर्मेंस इससे कहीं ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर दूसरे नंबर का फंड मैं मान करके चला हूँ Nippon इंडिया को, क्योंकि इसका अगर आप देखेंगे तो एयूएम भी बड़ा है और साथ ही साथ 10 साल के आंकड़े में ये इस फंड को भी पछाड़ देता है, ठीक है। तो चलिए Nippon से अब हम लोग एक बार कंपेरिजन कर लेते हैं QUANT SMALL CAP का। आप अपने स्क्रीन पर Nippon इंडिया स्मॉल कैप का डेटा देख पा रहे होंगे। अगर एयूएम की बात करें तो ये क्वांट से भी ज़्यादा है। क्वांट का एयूएम लगभग तेईस हज़ार करोड़ का था, ये लगभग साढ़े छप्पन हज़ार करोड़ का है, ठीक है। एयूएम के मामले में ये क्वांट को काफ़ी पीछे छोड़ देता है। होल्डिंग की बात करें तो इसमें 215 स्टॉक्स में इनकी होल्डिंग है, ठीक है। और यहाँ पर अगर मैं इनका ब्रेकडाउन देखूँ तो होल्डिंग एनालिसिस में इक्विटी में इनका एक्सपोजर लगभग छियानवे परसेंट है और कैश में इनका एक्सपोजर लगभग चार दशमलव एक परसेंट के आसपास है। अब चलते हैं मेन टेक्निकल डेटा पर। तो टेक्निकल डेटा पर अगर मैं आपको ले जाऊं तो इनका पीई रेशियो जो है वो क्वांट से आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। अल्फा की बात करें तो अल्फा जो है वो क्वांट से आपको ज़्यादा देखने को मिल रहा है, यानी ये अपने बेंचमार्क की तुलना में ज़्यादा रिटर्न बना करके देगा। अगर बीटा की वैल्यू देखें तो ये आपको एक तरीके से उससे कम देखने को मिल रहा है, किससे? क्वांट से, यानी ये कम वोलेटाइल माना जाएगा क्वांट की तुलना में। शार्प रेशियो देखें तो ये क्वांट से आपको ज़्यादा देखने को मिल रहा है और शॉर्टिनो रेशियो देखें तो ये भी आपको क्वांट से ज़्यादा देखने को मिल रहा है, यानी कि इसमें डाउन साइड प्रोटेक्शन भी आपको ज़्यादा मिलेगा Nippon में और आपको शार्प भी यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिल रहा है, यानी कि रिस्क फ्री रिटर्न जो है इसमें आपको ज़्यादा देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब आते हैं फाइनल वर्डिक्ट की तरफ कि क्या QUANT SMALL CAP में एक रिटेल इन्वेस्टर को इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं। तो सबसे पहले आप ऐसे समझिए कि पाँच साल का ही आंकड़ा हमारे पास अवेलेबल है क्वांट का, ठीक है। वहीं पर अगर आप Nippon इंडिया के देखेंगे तो पिछले दस साल से भी ज़्यादा का इनका रिकॉर्ड रहा है Nippon इंडिया का। तो डिटेल कंपैरिजन के लिए हमें पाँच साल का आंकड़ा सफिशिएंट नहीं है, हमें कम से कम दस साल का आंकड़ा चाहिए। लेकिन पिछले पाँच सालों में ये top performer बनकर के निकला है और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, तो इसे कंसीडर किया जा सकता है। लेकिन ये कंसीडरेशन किसके लिए होगा? सिर्फ और सिर्फ एग्रेसिव इन्वेस्टर के लिए, यानी ऐसे इन्वेस्टर जो कि रिस्क ज़्यादा लेकर के अगर ज़्यादा रिटर्न बनाना चाहते हैं तो उनके लिए quant mutual fund small cap category का बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, यानी कि वो अपने पैसे पर ज़्यादा रिस्क लेकर के ज़्यादा रिटर्न बनाना चाहते हैं। लेकिन एक ऐसा कंजर्वेटिव इन्वेस्टर जो कि रिस्क कम लेकर के लेकिन Small Cap category का एक बेस्ट ऑप्शन ऑप्ट करना चाहता है, जिसके पिछले दस साल का भी रिकॉर्ड अवेलेबल है, तो उसके लिए Nippon India small cap best option हो सकता है, जो कि आपको डाउन साइड प्रोटेक्शन क्वांट की तुलना में ज़्यादा प्रोवाइड करेगा। तो एग्रेसिव इन्वेस्टर अगर आप हैं, ज़्यादा रिस्क लेना चाहते हैं और रिटर्न भी हाई चाहते हैं, तो आपके लिए क्वांट बेस्ट ऑप्शन है। और अगर आप कंजर्वेटिव इन्वेस्टर हैं, कम रिस्क लेना चाहते हैं लेकिन रिटर्न ठीक ठाक चाहते हैं, तो उस कंडीशन में आपके लिए Nippon India small cap best option हो सकता है। आप में से बहुत सारे retail investors small cap category का बेस्ट ऑप्शन चुन रहे होंगे। अब आप इस नतीजे पर पहुंच चुके होंगे कि इन दोनों में से कौन सा ऑप्शन आपको ऑप्ट करना चाहिए।
आप comment के माध्यम से बता सकते हैं कि अगर आपका ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट है तो इन दोनों में से किसमें है, और अगर आप करने की सोच रहे हैं तो आप किसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहेंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा comment के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।